जहिन दोस्तों, गर्मी का टाइम शुरू हो गया है, लंबे समय तक AC बंद रहने के चलते हैं, उसके वेंट में डश्ट जमा हो जाते हैं, और जब आप AC चलाते हैं, वेंट से डश्ट तो निकल के आते ही हैं, उसके साथ साथ थोरे थोरे कुछ खराब एसमेल भी AC से आने ल सकता है, ताकि बाकी लोगों को भी बताया जासे के, तो आप देखें, इस वेंट में मैंने अभी तक नहीं डाला है, बाकी सारे एक एक वेंट में डालूंगा, और रहा क्वालिटी का बात भी मैं यहां पे आप लोगों को बताता, चलू तो, तामबे का देकर के रखा और और एक दो मिनट तक, एयर वेंट के इसके नॉब को फोर पे रख देना है, पीछे वाले को भी तीन पे रख करके, एक दो मिनट तक चला के छोड़ देना है, उसका गारी आराम से बंद कीजिए, और यह जो है, इसको पूरा अंदर तक एदम डालिए, अगर आप देख सकत और धीरे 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 अंदर फोम भरता जाएगा, और बाहर हम लोग खीशते जाएगे, देखे, यह भर गया, अपने हाप यहाँ पे, यह चीन निकल गया, इसको दस से पंदर मिनट तक छोड़ देना है, ऐसे ही हम गारी के सारे वेंट्स में करेंगे, साल में जब भी आप ठंड के बाद गर्मी में AC का यूज करें, तो उससे पहले ये एक बार कर लिया करें, इससे आपके गारी की कूलिंग हमेशा नए जैसी बनी रहेगी, अगर आप लोग को कुछ और भी पूछना हो, तो हमारे वीडियो का कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला ह हुआ है, हमारा टेलीग्राम ग्रूप जोर जोइन कर लिजे, लिंक डिस्किप्शन में दे रहा हूँ, कुछ भी कोस्टन हो, पूछिए कोई टॉपिक पे वीडियो चाहिए, बताइए, मैं आपके लिए सदा हाजिर हूँ, यहाँ पे जो फोम बन के रह जाएगा, दस से 5 मेट तक इसे छोड़ देना है, उसके बाद 5 मेट के लिए AC चालू करके गारी को स्टार्ट करके छोड़ देना है, उसके अद बस गारी बंद करके हम लोगो हट जाना है, हाँ, जोकि इसमें फोम डाला हुआ है, तो जब भी आप AC चलाईएगा, तो गारी के चारो डोर य यह सुरा सूख गिया है, इस वाले वेंट में भी देखे, मैंने फूल कर दिया था, इसके साथ ही यह जो च्छत वाला वेंट है, इसको ही जब तक बाहर ना आ गया था, तक मैंने नहीं छोड़ा था, यह देखे, पानी की बुंदे बन गई है, से महाल इधर का भी है, इन पे कैसे डालते हैं, वो आपको बताता हूँ, देखे, यह पूरा हो गया, इसके बाद इस पर यह सील लगा हुआ रहता है, आप इसे ऐसे तोर के हटा दें, और अब यह यूज के लिए तयार है, तो करीब दस मिनट हो गए हैं, और देखे, यहाँ पे कितने अच्छे से य मुझे पोच लेना है, सारे वेंट में ही, यह माइक्रो फाइवर क्लोथ है, आप सब को भी माइक्रो फाइवर क्लोथ अपने गारी में रखना चाहिए, आप चाहते हैं कि माइक्रो फाइवर क्लोथ इसके उपर भी मैं वेक वीडियो दूं आप लोगों को, तो मैं बज़ कर दिया है मैंने start आप वहाँ से देख पा रहे होंगे AC को हमने off रखा है सामने वाले को दो किये speed पे चलाया है और पीछे वाले को भी एक की speed पे चलाया है उधर से देखें वेंट से थोरे-थोरे form निकल के आ रहे हैं इस तोनों 178 पर उन नहींके एसे स्वाइब कर दिये था तो थो denymay मैं एसे का भी सूइच्पन कर दिया है भोट था कईलर की सहारे वेंट के एयर्फ्लो कि लिएर रहे मेज़र डिफ्रेंस जो हमसा हoperation बेषे 1 यहाँ उदेखियो, पर andra युक। निकलता है तो इस साइड उस साइड निकलता है सामने से निकलता है और जो आपको सामने वाले रेडियेटर को क्लीन करना होता है तो उसके लिए क्या कीजिए आप कि पिलास के मदद से इसको निकालके हटा दीजिए पाइप में से जब यह निकल जागा तो जब आप यहां से बोतल से प्रेस करेंगे तो ये चीज सिधा सिधा निकल के सामने वाले वेंट पर परेगा जिससे कि आपका ये क्लीन